Hello viewers, welcome back to my channel. आज का हमारा ब्लॉग होने वाला है इस प्रिटी सी hair bow clip का। तो चलिए ब्लॉग स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले ले लिया है वेलवेट का फैब्रिक। तो इसकी देखिए आप जो इसकी चौड़ाई है साढ़े सात इंच है, मैं आपको इसकी लंबाई बता देती हूँ। इसकी जो लंबाई है वो साढ़े पाँच इंच है। तो इतनी लंबाई चौड़ाई का एक वेलवेट का कपड़ा लेना है आपको। फिर इसको इस तरीके से, ठीक है, ऐसे फोल्ड करके इसकी जो तीनों साइड है वहाँ पे स्टिच कर लेना है। तो देखिए मैंने तीनों साइड स्टिच कर ली है। अब आपको क्या करना है, इसको इस तरीके से ऐसे फोल्ड करके और चौक से एक बीच में मार्क कर लेना है। और यहाँ से क्या करना है, आपको सिलाई खोल लेनी है, ठीक है। तो मैं अभी सिलाई खोलूंगी। इस तरह का जो सिलाई खोलने वाला आता है मैं उसका यूज़ करूँगी। आप जब इस पे सिलाई लगाएं तभी थोड़ा ध्यान दे लें, जो थोड़ी मोटी वाली सिलाई है आप वो लगाइएगा, पतली सिलाई में हमारे हमको जो है ना वो खोलने में थोड़ा सा दिक्कत जाता है। तो इसको ध्यान में रखते हुए आप मोटी सिलाई लगा लीजिए। अब ये सिलाई खोल ली है मैंने। अब मैं क्या करूँगी, इसे फटाफट सीधा करूँगी। और जब आप सिलाई खोलें तो ध्यान रखें कि आप सिलाई जितनी कम खोलें, यानी जितने में आपका कपड़ा सीधा हो जाए बस उतनी ही सिलाई खोलें, उससे ज़्यादा सिलाई नहीं खोलें, क्योंकि हम बाद में इसे ऊपर से सिलते हैं और ज़्यादा सिलते हैं तो लुक अच्छा नहीं आता है। अब देखिए इस तरीके से मैंने इसे पूरा सीधा कर लिया है। अब ये खुला वाला साइड है ना, वहाँ पे क्या करना है, जो आसपास का सारा कपड़ा है उसे अंदर डाल के ऊपर से इसे स्टिच कर लेना है। तो देखिए मैंने इसे स्टिच कर लिया है। अब मैं क्या करूँगी, इस कपड़े को साइड कर दूँगी। अब मैंने ये दूसरा कपड़ा लिया है। तो देखिए इसकी चौड़ाई है 5.2 इंच और इसकी जो लंबाई है वो साढ़े तीन इंच है। तो इस तरीके का दूसरा फैब्रिक लेना है, फैब्रिक का टुकड़ा, और इसे इस तरीके से फोल्ड करके और इसकी तीनों साइड स्टिच करनी है। तो देखिए मैंने स्टिच कर लिया है। आप जैसे हमने पहले किया था ना, ऐसे फोल्ड करके चौक से मार्क कर लेना है आपको, और जो जहाँ हमने मार्किंग की है ना वहाँ खोल लेना है। आप करीब आधा इंच का खोल लीजिए तो इससे में आसानी से सीधा हो जाता है। तो मैं इसे फटाफट खोल लूँगी और खोल के फिर मैं इसे सीधा कर लूँगी। मैंने यहाँ पे जो कपड़ा लिया है वो वेलवेट का है। आप चाहे तो कॉटन का फैब्रिक भी ले सकते हैं, तो आप पे डिपेंड करता है, और चाहे तो आप ऑर्गेन्जा का भी यूज़ कर सकते हैं। पर मेरे मैंने ड्रेस बनाई थी तो मैं इसी के matching का बो बना बो वाली क्लिप बना रही हूँ, तो फिर मैंने वही फैब्रिक लिया है। मैं फटाफट इसे सीधा कर लूँगी, इसके कोने वगैरह हम अच्छे से निकाल लेंगे। और देखिए ये इस तरीके से मैंने इसे पूरा अंगूठा डाल के सीधा कर लिया है। अब क्या करेंगे, इस तरीके से ऐसे का जो बाहर कपड़ा निकला है ना उससे ऐसे अंदर डाल के स्टिच करेंगे। तो देखिए स्टिच हो चुका है। अब हम जो हमारी दूसरी स्ट्रिप है उसे भी अलग कर देंगे। ये मैंने तीसरा कपड़ा ले लिया है और देखिए इसकी जो चौड़ाई है वो five one point two inch है, ठीक है। इसकी लंबाई आप अपने अकॉर्डिंग ले लीजिए और उसको क्या करना है, ऐसे फोल्ड करके और पूरे किनारे पे आपको मशीन लगानी है। तो देखिए मैंने मशीन लगा ली है।
अब मैं इसे फटाफट सीधा कर लूँगी। जब हम वेलवेट के कपड़े स्टिच करते हैं उस टाइम ना वेलवेट बहुत फैलता है, तो इसको ध्यान में रखते हुए आपको ज़्यादा कपड़ा स्टिचिंग में देना है, ठीक है, इस बात का ध्यान रखिएगा। इसे मैंने इसे सीधा कर लिया है। इस तरीके से हमारे तीनों कपड़े स्टिच होके तैयार हो गए। अब हम क्या करेंगे, सुई में धागा डाल लेंगे और सबसे बड़ा वाला जो हमारा फैब्रिक है ना उसे लेंगे, ठीक है, और इस तरीके से ऐसे फोल्ड करेंगे और फिर इस पे यहाँ निशान लगाएंगे। तो मैं क्या करूँगी, चौक ले लूँगी और ये स्केल ले लूँगी, ठीक है, और इस तरीके से इसके सेंटर में एक सीधी लाइन खींच लूँगी। अब हम क्या करेंगे, इसको सीधा कर लेंगे और ये जो हमने स्ट्रिप ली थी ना, सिली थी, इसको ले लेंगे और इसके बीचों बीच, ठीक है, आपको कैसा करना है कि ऊपर से जो हमारा देखिए ऐसे दो दो, मेरे दो दो उंगली बराबर जगह छूटी है, ऐसे ही आप नाप लीजिए। इसे बिल्कुल आपको बीचों बीच लगाना है, ऊपर और नीचे से बराबर जगह छोड़नी है। अब जैसे मैं सिल रही हूँ वैसे सिलना है। जो हमारा बीच वाली स्ट्रिप है ना उसके अंदर सुई डले, इस बात का आप ध्यान रखिएगा, नहीं तो वो उठेगी। तो इस तरीके से आप लंबे लंबे टाके लगा लीजिएगा। देखिए इस तरीके से मैंने ये टाके लगा लिए हैं। अब हम जस्ट क्या करेंगे, इस धागे को खींच के इसके ऊपर चारों तरफ धागा ऐसे लपेट देंगे। अब क्या करेंगे, हम ये स्ट्रिप ले लेंगे और पीछे से लगाएंगे और आगे, यानी पीछे तरफ से शुरू करेंगे और आगे लाते हुए, ठीक है, और ऐसे स्ट्रिप को पीछे ले जाएंगे और एक्स्ट्रा में जो इसकी लेंथ है ना उसे काट के अलग कर देंगे, ठीक है। तो आप इसकी जो लेंथ है वो अपने अकॉर्डिंग ले लीजिएगा, क्योंकि हो सकता है आपका वो थोड़ा मोटा पतला, आपका वेलवेट का कपड़ा कैसा है ये इस पर डिपेंड करता है, इसलिए मैंने इसकी लेंथ नहीं बताई है। अब इस स्ट्रिप को एक फोल्ड करना है और दूसरा फोल्ड करना है इस तरीके से। और अब हम इसमें क्या करेंगे, एक या दो तीन टाँके लगा लेंगे। अब मैं क्या करूँगी, ये वाली hair clip लूँगी, ठीक है, इसमें ये हिस्सा मैं ऊपर रखूँगी और ये अंदर डालूंगी इस तरीके से। आप चाहें तो पहले hair clip लगा के उसके बाद भी स्ट्रिप लगा सकते हैं, और जैसा और जैसा मैं लगा रही हूँ वैसे भी लगा सकते हैं। इस तरीके से मैंने hair clip लगा ली है। अब मैं क्या करूँगी, इसमें दो तीन यानी पहले मैंने थोड़ा लूज सिला था, अब मैं थोड़ा टाइट कर लूँगी और फटाफट इसे मैं सिल लेती हूँ। इस तरीके से मैंने इसमें गठान लगा दी है और ये धागा काट के अलग कर दिया। तो देखिए इस तरीके से हमारा ये बो बन चुका है। अब मैं इसको डेकोरेट करूँगी तो इस तरीके के जो स्टोन्स आते हैं, कुंदन आते हैं, मैं उनको लूँगी और इसके ऊपर उसे अटैच करूँगी। मैंने ये वो एक ही कलर का बनाया है, आप चाहें तो अलग-अलग कलर का भी बना सकते हैं। यहाँ पे अभी दूसरी स्टेप यानी अभी कैमरे में साफ नहीं दिख रही है, पर वैसे जब हम देखते हैं तो एकदम अलग दिखती है और बहुत प्रिटी लगती है। इस तरीके से मैं इसे लगा लूँगी बीच में। मैंने यहाँ आप जो स्ट्रिप लगाई है बीच में वो उसी कलर की लगाई है, आप चाहें तो गोल्डन कलर की भी लगा सकते हैं। और मैंने यहाँ इसको जो एक कुंदन लगा रही हूँ मैं, मैंने इसको सुई धागे से सिलाया, आप चाहें तो चिपका भी सकते हैं, जो फैब्रिक वाला फेविकॉल आता है उससे या ग्लू गन से। इस तरीके से मैंने इसको लगा लिया है। अब मैं ये धागा काट दूँगी। तो ये हमारा प्रिटी सा हेयर बो क्लिप बन के तैयार है। अगर मेरा ब्लॉग पसंद आया तो चैनल को लाइक शेयर और सब्सक्राइब जरूर करना, कमेंट करना बिल्कुल मत भूलना। Thank you for watching my channel.